नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, Diabetes के विषय में, मधुमेह के विषय में। Diabetes का करें जड़ से सफाया सिर्फ 30 दिनों में। दोस्तों, आज के समय में Diabetes की समस्या बहुत देखने को मिलती है। हर तीन में से एक व्यक्ति Diabetes या कहें मधुमेह से परेशान है और जो एक बहुत ही भयंकर बीमारी है जिसके कॉम्प्लिकेशन बहुत हैं। Diabetes के कारण ही किडनी फेलियर और हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम सामने आती हैं, जिनसे आदमी की मृत्यु तक हो सकती है। दोस्तों, Diabetes का मुख्य कारण हमारी अव्यस्त दिनचर्या है, क्योंकि आज के समय में हमारे पास अपनी सेहत का ध्यान रखने का समय ही नहीं है और हम संतुलित भोजन को अपने जीवन में शामिल नहीं करते हैं। इसके स्थान पर जंक फूड का अधिक मात्रा में सेवन करते हैं और जिसका परिणाम Diabetes के रूप में हमारे सामने है, जो मुंह फैलाए खड़ा है। दोस्तों, आज हम Crazy India की तरफ से आपके लिए एक ऐसा अचूक नुस्खा लाए हैं जो Diabetes या मधुमेह का जड़ से सफाया कर सकता है, वो भी सिर्फ 30 दिनों के अंदर। 30 दिन अगर आप इसको लगातार प्रयोग करते हैं तो आपकी Diabetes की छुट्टी हो जाएगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे के लिए जो सामग्री चाहिए वह सब आपको आसानी से ही मिल जाएगी। नुस्खे के लिए सामग्री: कलौंजी के बीज एक कप, राई एक कप, अनार के छिलके आधा कप और कलौंजी का तेल। अब बात करते हैं नुस्खे को बनाने की विधि। दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको कलौंजी के बीज, राई और अनार के छिलकों को लेकर उनको पीसकर उनका चूर्ण बना लेना है और अनार के छिलकों को आपको ध्यान रखना है कि उनको छाया में ही सुखाना है, धूप के अंदर नहीं। और इनको पीसकर आप इनका चूर्ण बना लीजिए। उसको अच्छी तरह से कपड़ छान करके तैयार कर लीजिए और किसी कांच की शीशी में भरकर रख लीजिए। अब बात करते हैं सेवन की विधि। दोस्तों, इस चूर्ण का आपको हर रोज नाश्ते से पहले सेवन करना है। इस चूर्ण में से एक चम्मच की मात्रा में आधे चम्मच कलौंजी के तेल के साथ इस चूर्ण का एक चम्मच नाश्ते से पहले हर रोज सेवन करना है। आप 30 दिन तक अगर लगातार इसका सेवन करते हैं दोस्तों तो Diabetes को भूल ही जाएंगे, Diabetes की छुट्टी हो जाएगी। दोस्तों, इसके साथ-साथ आपको कुछ और चीज़ों का भी ध्यान रखना है। कहते हैं कि आयुर्वेद नुस्खे कम काम करते हैं, उनके साथ परहेज अधिक काम करते हैं। अगर आप उसका पूर्ण लाभ लेना चाहते हैं तो आपको परहेज का पालन अवश्य ही करना चाहिए। दोस्तों, आपको गर्म पानी का सुबह खाली पेट सेवन करना है, 3 से 4 गिलास अवश्य ही हर रोज। और हर रोज आपको व्यायाम या जॉगिंग वगैरह भी अवश्य ही करनी है। आप इनको अपने लाइफ में शामिल कर लें और जंक फूड को बाय बाय कह दें। आपको संतुलित भोजन का सेवन अधिक मात्रा में करना है, यानी कि जब भी आप खाएं संतुलित भोजन ही खाएं, जंक फूड को बाय बाय कह दें। इसके अलावा मीठे से परहेज रखें। दोस्तों, आप इनका पालन करके Diabetes का जड़ से सफाया कर सकते हैं। ये नुस्खा उसको 30 दिनों के अंदर जड़ से साफ कर सकता है। दोस्तों, आप अगर Diabetes या मधुमेह से परेशान हैं तो आप इस नुस्खे को आजमाइए और मधुमेह को बाय बाय कह दीजिए। दोस्तों, आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो, 30 दिनों में करें मधुमेह का जड़ से सफाया इन अचूक नुस्खों से। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल Crazy India को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।